सैयद के कारनामों में जो और बहुत बड़ी अचीवमेंट है उनकी, और ये वो काम है जो मौलवी उस वक्त नहीं कर पाए थे। जब हिंदुस्तान में अंग्रेज़ आए तो उन्होंने प्रॉपर क्रिश्चियन मिशनरीज को लेके आए। वो सिर्फ पॉलिटिकली इंडिया को कैप्चर करने नहीं आए थे, बल्कि रिलीजियसली और कल्चरली भी कन्वर्ट करने आए थे क्रिश्चियनिटी पे। और वो बिल्कुल प्रॉपर एक ट्रेंड मिशनरी होते थे और वो लोकल ज़बानें भी बोलते थे। लेकिन हमारे जो मौलवी थे ये उस वक्त फेल हो गए, क्योंकि इन्होंने पहली दफ़ा ज़िंदगी में पहली दफ़ा वो उस तरह की बातें सुनी थी जो वो क्रिश्चियन मिशनरी करते थे, और बहुत से लोग इंस्पायर हो रहे थे उनसे, क्योंकि वो बाइबल के हवाले देते थे, कुरान के हवाले देते थे, और हमारे मौलवी ने बाइबल कभी पढ़ी नहीं है, इन्होंने तो कुरान भी नहीं पढ़ा हुआ, वो भी सिर्फ हिफ्ज़ किया हुआ, तो ये जवाब ही नहीं दे पाते थे। तो फिर सर सैयद वो थे, क्योंकि उनको इंग्लिश भी आती थी, उन्होंने फिर जाके न सिर्फ ये कि बाइबल को पढ़ा, बल्कि ओल्ड टेस्टमेंट की उन्होंने प्रॉपर तफसीर लिखी है। सर सैयद ने ओल्ड टेस्टमेंट की तफसीर लिखी है, न्यू टेस्टमेंट की तफसीर उन्होंने लिखी है। और आज भी जो डॉक्टर जाकिर नाइक और शेख अहमद दीदात, ये सब जो बाइबल के बारे में जितना भी उनको नॉलेज है, अक्सर ये वही नॉलेज है जो सर सैयद ने जो तफसीरें लिखी थी बाइबल की, उन्हीं से आ रहा है। तो आज तक जो सर सैयद ने इंटेलेक्चुअल काम किया था, आज तक उसका आपको फायदा हो रहा है। फिर 1842 में उन्होंने जलालुल कुलूब फी ज़िक्र महबूब को पब्लिश किया। एक सर विलियम मुइर नाम के एक राइटर थे, उन्होंने एक किताब लिखी थी इस्लाम के खिलाफ। उसमें रसूल सल्लम की पर्सनैलिटी को उसने बड़ा एक अजीब गरीब किस्म के एतराज़ लगाए और झूठ भी उस, उसमें लिखा और एक बिल्कुल गलत पिक्चर बना के पेश करने की कोशिश की। इसका जवाब भी मौलवियों ने नहीं दिया, क्योंकि मौलवी इस काबिल ही नहीं थे कि उस वक्त वो इंग्लिश जानते या उन चीज़ों का वो इंटेलेक्चुअली लेवल पे जाके जवाब दे सकते। उस वक्त भी ये लोग सिर्फ इमोशनली ब्लैकमेल कर सकते थे लोगों को। फिर सर सैयद ने उस किताब का जवाब देने के लिए हिंदुस्तान से यूके आए, इंग्लैंड आए, और इस सारे सफ़र के दौरान और रिसर्च के लिए उनको जो पैसे चाहिए थे, उन पैसों के लिए उन्होंने अपना घर बेच दिया। जिस बंदे ने सिर्फ एक किताब का जवाब देने के लिए, और वो किताब उस वक्त बहुत फेमस हुई थी, उसका जवाब देने के लिए अपना घर बेचा, बेच के जो पैसे उन्होंने लिए उससे उन्होंने सफ़र किया और लंदन में आके जो कुछ साल उन्होंने क़याम किया, वो सारा उन्होंने खर्चा अपनी जेब से किया, सिर्फ इसलिए कि उस किताब का उन्होंने जवाब देना था, और फिर उन्होंने दिया। इसके अलावा हिस्ट्री की किताबों पर बहुत ज़्यादा काम किया सर सैयद ने। एक उन्होंने किताब लिखी थी सिलसिलातुल मुलूक दिल्ली, जो दिल्ली है उसकी पूरी उन्होंने सियासी तारीख लिखी और it's a very research book. फिर उन्होंने आर्कियोलॉजी पे बहुत ज़्यादा काम किया। फिर एक ज़माना था जब उन्होंने एक किताब लिखी थी, वो 1855 में उन्होंने एक एक वो जो स्कॉलरली वर्क था ऐन अकबरी अबू फजल का, उस पर उन्होंने जो काम किया हुआ था वो उन्होंने गालिब को दिखाया और मिर्ज़ा गालिब ने उसको देखा, और बल्कि उन्होंने एक फ़ारसी नज़म भी उसके ऊपर लिखी थी। आ, लेकिन जब सर सैयद उनसे मिलने गए तो उन्होंने गालिब ने कहा कि आप ये क्या पुराने बा, मुर्दा बादशाहों के तारीखों में पढ़े हुए हैं और आर्कियोलॉजी में आप पढ़े हुए हैं, आप नए दौर की कोई बात करें, अब मॉडर्न दौर की कोई बात करें, अभी जो हालात है उनके ऊपर आप कोई काम करें। तो उसके बाद ये कहा जाता है कि सर सैयद ने फिर आर्कियोलॉजी को छोड़ दिया और उसके बाद हिस्ट्री पे भी उन्होंने कोई ज्यादा काम नहीं किया। फिर उन्होंने मॉडर्न एजुकेशन पे काम किया, फिर जगह जगह उन्होंने मदरसे बनाए। फिर उन्होंने, आप सोच नहीं सकते जिस तरह मुश्किलात के साथ उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाई, और ये उस दौर की शायद एशिया की सबसे मॉडर्न मुस्लिम यूनिवर्सिटी थी, और आज तक उसके पैरेलल में पाकिस्तान में हम कुछ उस, उस लेवल का नहीं बना सके।
ज़्यादा से ज़्यादा तीन और एतराज़ आप कर सकते हैं सर सैयद पे। एक तो ये है कि सर सैयद ने एक लॉयल मुस्लिम की इमेज दिखाने की कोशिश की है ब्रिटिशर्स को। 1857 का जो तहरीक आज़ादी थी, उसके ख़ास तौर पर बाद जब फिर अंग्रेज़ों ने रिटेलिएट करना शुरू किया इंडियन मुस्लिम्स के ऊपर तो फिर सर सैयद वो थे, उन्होंने कहा कि नहीं, हम सारे मुसलमान ऐसे नहीं है, वो थोड़े से हैं जो आपसे जंग करना चाहते हैं, बाकी हम सब लॉयल हैं। तो ये आप एतराज़ कर सकते हैं कि उन्होंने क्यों कहा। ये अगेन आप उस वक्त अगर उनके पास बैठ के उनके पॉइंट ऑफ व्यू से पूरी पिक्चर को देखते तो शायद आप भी यही बात कहते हैं, क्योंकि वो जिस नुक्ता नज़र से चीज़ों को देख रहे थे वो ये थे कि हम इंडिया में कमज़ोर हैं, खासतौर पर मुसलमान उससे भी ज़्यादा कमज़ोर हैं, अनपढ़ हैं, जाहिल हैं, कमज़ोर हैं, माशी तौर पर कमज़ोर हैं, हम अंग्रेज़ों का मुकाबला नहीं कर सकते। अगर हम इसी तरह जत्थे बना के इनके ऊपर चढ़ने की कोशिश करेंगे तो ये हमें क्रश कर देंगे। तो बेहतर यही है कि हम इनसे कहें कि हम आपके साथ अमन के साथ रहना चाहते हैं, ठीक है, आपकी हुकूमत है, हम आपकी हुकूमत को तस्लीम करते हैं, और लॉयल मोहम्मदन की एक तहरीक उन्होंने चलाई। Again you can disagree with him but you can not call him Qadiani. उसके अलावा दूसरा एतराज़ अगर आप कर सकते हैं वो ये है कि वो एक नेचरी थे, यानी जो फिलोसॉफिकल थॉट्स के अंदर लोग आते हैं उनमें वो नेचरी आप उनको कह सकते हैं, वो नेचर को बहुत ज़्यादा मानते थे, इसीलिए मोजिज़ों को भी अगेन वो फोर्सेज ऑफ नेचर कह के ख़त्म कर देते थे। अगेन जो डार्विन का एवोल्यूशन था उसके ऊपर भी लगता यूँ है कि उन्होंने मुकम्मल तौर पर तो नहीं, वो एक थीएस्ट एवोल्यूशनिस्ट, ये लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि वो एक थीएस्ट भी थे, वो खुदा के मानने वाले भी थे, और एक एवोल्यूशनिस्ट, एवोल्यूशन को भी मानते थे। और इसके लिए जो सर सैयद ने लिखा था, एक आर्टिकल मैंने पढ़ा था काफ़ी साल पहले, आ, उन्होंने डार्विन का पहला नजरिया उसमें समझाया, फिर उन्होंने उसकी जो चंद बातें हैं, जो अहम बातें हैं, उसको फिर एंशिएंट मुस्लिम स्कॉलर्स के काम से रिलेट करने की कोशिश की है कि ये वही बात है जो मिसाल के तौर पर शाह वली देहलवी ने भी इस तरह की एक बात लिखी हुई है, ये वही बातें हैं जो इसी तरह की बातें अल जहीज़ ने और इब्न खलदून ने भी लिखी हुई हैं। तो वो अपना जो मुस्लिम इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री है उससे वो एवोल्यूशन को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे थे कि ये पॉसिबल है, इस तरह का कुछ इवेंट हुआ होगा, लेकिन again it was a divinely guided evolution, ये बात उन्होंने लिखी है। तो अगेन आप उनसे डिसएग्री कर सकते हैं, आप उनसे एग्री कर सकते हैं, but you can not call him काफिर and you can not call him Qadiani. Sir Syed का जो भी काम था वो उनके दौर के हिसाब से, उनकी जो सर्कमस्टेंसेस था उसके हिसाब से वो शायद ठीक बातें थी, शायद वो ठीक पॉलिटिकल व्यूज़ थे उनके, आ, लेकिन जो कुरान के हवाले से और तफसीर के हवाले से और ख़ास तौर पर मौजात के बारे में जो उन्होंने बातें लिखी हैं वो बिल्कुल गलत हैं, nobody will agree with them. लेकिन इतने बड़े आलिम को, इतने बड़े स्कॉलर को, और पाकिस्तान के फाउंडिंग फादर्स में से एक है जो बंदा, पाकिस्तान का जो नज़रिया है ये स्टार्ट ही सर सैयद से होता है, उस बंदे को पब्लिकली आके आप कादियानी कह रहे हैं, आप काफिर कह रहे हैं, और मज़े की बात यह है कि किसी ने आपको मना भी नहीं किया। ये एक बहुत गलत किस्म की रिवायत है जो पाकिस्तान में पड़ने वाली है। और अगेन मैं आपसे लिख के आपको मैं दे सकता हूँ कि अगले पंद्रह बीस सालों में यही पार्टी के लोग होंगे जो कहेंगे जी कायदे आज़म की फोटो हटा दो नोट्स के ऊपर और हमारे बाबा जी की लगाओ क्योंकि कायदे आज़म तो शिया था, और अल्लामा इकबाल की भी हटा दो और फलां की भी हटा दो। तो ये एक बहुत गलत रिवायत है जो पाकिस्तान में पड़ने वाली है, और इस चीज़ को जितना कंडेम हम कर सकते हैं इतना ज़रूर करना चाहिए।